हेलो स्टूडेंट्स, मीठे बोल बोलिए क्योंकि अल्फाजों में जान होती है, इन्हीं से आरती और अरदास होती है। यह समंदर के वो मोती है जिनसे इंसान की पहचान होती है। बेटा हमारा टॉपिक चल रहा है टेंस, और कल मैंने आपको करवाया था simple present tense. Simple present tense की फॉर्मेशन मैंने बता दी थी आपको, सब्जेक्ट प्लस वर्ब की first form plus object, subject plus verb की first form S I S plus object. यदि हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर होता है तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस, और यदि हमारा subject plural I we you they है तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। ये हमारा अफर्मेटिव सेंटेंस था। इसके बाद आता है इंटेरोगेटिव सेंटेंस। इंटेरोगेटिव सेंटेंस बेटा वो होते हैं जिनमें कोई क्वेश्चन पुट किया जाता है, जिसे हम प्रश्नवाचक वाक्य बोलते हैं। इसमें हमें कोई भी आपका सिंपल सेंटेंस इंटेरोगेटिव तब तक नहीं बनता जब तक उसमें हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट से पहले नहीं होती। और आपको पता है कि जो सिंपल present tense है, इंडेफिनेट टेंस है, उसमें हेल्पिंग वर्ब नहीं होती, लेकिन हमें इंटेरोगेटिव सेंटेंस बनाने के लिए हेल्पिंग वर्ब की ज़रूरत होगी। तो हम क्या करेंगे, इसमें do does का प्रयोग किया जाता है, कहाँ, सब्जेक्ट से पहले, प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। बेटा याद रखना, do does के साथ केवल वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, इसमें एस या ई एस का प्रयोग नहीं होगा। अब क्या करना है कि डू किसके साथ और डज किसके साथ, बड़ी आसान सी बात है कि आई, वी, यू, दे और प्लूरल के साथ हम डू लगा देते हैं, ही, she, it और थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ हम डज का प्रयोग करते हैं। बेटा कोई भी आपकी हेल्पिंग वर्ब है जिसके एंड में एस है, ऐसे हमारा सिंगुलर बन जाता है, तो वो याद रखना, कंफ्यूज नहीं होना, वो हमेशा सिंगुलर के साथ ही आती है। इज है, वाज है, डज है, हैज है, ये सभी आपकी सिंगुलर के साथ ही आएंगी। तो अब ये डू से डज भी ऐसे ही बना है, do and में ओ है, ओ के साथ हम क्या लगाते हैं, ई एस। तो वो कब लगेगा, जब हमारा ही, she, it और थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट होगा। अब इसके बाद एग्जाम्पल है do you read newspaper daily, कि क्या तुम हर रोज अखबार पढ़ते हो। यहाँ पे एक आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसमें हम क्या करेंगे, यू है, यू के साथ डू और वर्ब की first form, do you read newspaper daily. इसके बाद है आपका नेगेटिव सेंटेंस। नेगेटिव सेंटेंस में हम क्या करेंगे, subject plus do does plus not plus verb की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। जैसे I don't tell a lie, मैं झूठ नहीं बोलती। अब आई के साथ हम क्या लगाएंगे, डू, और नेगेटिव बनाना है तो नोट। तो नेगेटिव में हम क्या करेंगे, डू या does plus not plus verb की फर्स्ट फॉर्म। इसमें भी एस या ई एस का प्रयोग नहीं किया जाएगा।
अब इसके बाद बेटा आता है कि हम use of simple present tense, जो सिंपल present tense है उसका यूज़ हम कैसे करते हैं। पहली तो बात है बेटा, हमने ये आज तक मतलब यही पढ़ा है कि किसी भी सेंटेंस के एंड में यदि ता है, ते है, ती है तो वो सिंपल present tense होता है। लेकिन ये काफ़ी कंफ्यूजिंग होता है, आप इसको समझने की थोड़ी सी कोशिश करें कि सिंपल present tense में क्या है। कोई भी एक ऐसा एक्शन जो प्रेजेंट में है, पास्ट में है, फ्यूचर में है, उसको हम तभी बोलते हैं जब उसका कोई जैसे मतलब निकलता है। मैं ये कहती हूँ किसी बच्चे को कि तुम लेट आते हो। अब ये नहीं है कि वो अगर कल भी लेट आएगा और ए, अगले दिन भी वो लेट आता है, उससे अगले दिन भी वो लेट आता है, तो ही मैं उसको ये कहूँगी तुम लेट आते हो। यदि वो एक दिन लेट आता है और हर रोज़ वो टाइम पे आता है तो मैं उसको ये नहीं बोल पाऊँगी कि तुम लेट आते हो। तो सिंपल present tense का मतलब ये है कि जिसमें तीनों ही टेंस आ जाते हैं। जैसे आप अच्छे से समझ जाएँगे, इसके यूज़ करते हैं। फर्स्ट है टू एक्सप्रेस परमानेंट एक्शंस, वो एक्शंस जो परमानेंट होते हैं, जो स्थायी होते हैं। जैसे I live in Jind, मैं जींद में रहती हूँ। ये तो नहीं है कि कल को मैं अपना घर उठा के कहीं और चली जाऊंगी, वो मेरा परमानेंट एक्शन है, परमानेंट कार्य है कि मैं जींद में ही रहती हूँ। तो जब भी हमें कोई हमारा परमानेंट एक्शन एक्सप्रेस करना है उसमें हम सिंपल present tense का प्रयोग करते हैं। सेकंड है to express routine action. Routine action मतलब हमारे जो डेली के रूटीन है, मैं he gets up at five A M कि वह हर रोज़ पाँच बजे उठता है। यदि वो हर रोज़ पाँच बजे उठता है तो ही हम ये सेंटेंस यूज़ कर सकते हैं, तब हम यूज़ नहीं करेंगे। यदि वो एक दिन छः बजे उठता है, दूसरे दिन वो आठ बजे, नौ बजे, नहीं, तब हम present tense use नहीं कर सकते। लेकिन एक ऐसा कार्य जो उसका रूटीन हो, he gets up at five A M, यदि वो हर रोज़ पाँच बजे उठता है तो ही हम ये बात कह सकते हैं कि वो पाँच बजे उठता है। To express universal general truth, जितने भी आपके यूनिवर्सल या जनरल ट्रूथ होते हैं, जैसे milk is white, general truth है, यूनिवर्सल ट्रूथ है। Water boils at hundred degree Celsius, ये भी आपका क्या है, एक ये साइंटिफिक ट्रूथ आ गया कि जो पानी है वो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पर ही उबलता है। और मिल्क is white, दूध है वो सफ़ेद होता है। अब यहाँ पे देखो इज़ है, ये इज़ आपकी हेल्पिंग वर्ब नहीं है, ये इज़ यहाँ पे आपकी मेन वर्ब के रूप में है, जो कि आपकी किससे है, बी, बी की मेन वर्ब के रूप में है ये। मिल्क के साथ मिल्क सिंगुलर है तो एस या ई एस का प्रयोग हम करेंगे, लेकिन बी के साथ आप एस या ई एस नहीं लगा सकते, इसीलिए बी की मेन वर्ब की जो फॉर्म बनेगी वो इज बनेगी।
तो यहाँ पे इज़ आपकी मेन वर्ब है, ये हेल्पिंग वर्ब नहीं है। हेल्पिंग वर्ब ये कब बनती? जब ये किसी मेन वर्ब के साथ उसकी हेल्प के लिए आती। जैसे I am writing a book, मैं एक बुक लिख रही हूँ। अब उसमें he is writing a book, वह एक पुस्तक लिख रहा है। तो इज़ जब आपकी किसी मेन वर्ब के साथ में आती है तो ही वह आपकी क्या है, हेल्पिंग वर्ब है। यदि वो यहाँ पे अकेली है तो ये बी की जो मेन वर्ब है ये उसकी फॉर्म बनेगी, मिल्क is white. तो जितने भी आपके यूनिवर्सल, जनरल, साइंटिफिक ट्रूथ होते हैं उन सबके साथ हम किसका प्रयोग करते हैं, सिंपल present tense का। ये इसके मेन रूल यूजेस हैं। जैसे परमानेंट एक्शन, कोई कार्य जो है परमानेंट है, स्थायी है, वो टेम्परेरी नहीं है, कुछ समय के लिए नहीं है। परमानेंट जो कार्य होते हैं उसमें भी सिंपल present tense use होता है। यदि हमारे कोई रूटीन एक्शन है जो हमारे रूटीन में है, हम डेली करते हैं, आप इसे हैबिचुअल एक्शन भी कह सकते हो कि आपकी आदत में शामिल है, या कोई हमें यूनिवर्सल या जनरल ट्रूथ है, उनके लिए भी हम सिंपल present tense use करते हैं। एक होते हैं कि आपके सेंटेंस में यदि usually, generally, regularly, often, daily, everyday, यदि इनमें से भी कोई वर्ड आपके सेंटेंस में मिल जाता है तो भी हम क्या करते हैं, सिंपल present tense ही यूज़ करते हैं। क्योंकि ये होता है कि आम तौर पर करना, प्राय करना, डेली, एवरीडे, हर रोज़, ये भी एक तरह से हमारे हैबिचुअल एक्शन या रूटीन एक्शन जो है उन्हीं के बारे में बताते हैं। तो यदि इनमें से भी कोई वर्ड सेंटेंस में होता है तो भी हम क्या करते हैं, सिंपल present tense ही यूज़ करते हैं। तो बेटा आपको सिंपल present tense clear हो गया होगा। एक बार फिर से मैं थोड़ा सा बता देती हूँ। सिंपल present tense में सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, ये कब होगा, जब आपका सब्जेक्ट क्या होगा, प्लूरल होगा, आई we you दे होगा। और सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म एस या ई एस कब लगेगा, जब हमारा सब्जेक्ट क्या होगा, सिंगुलर, ही, she, it और सिंगुलर जो थर्ड पर्सन है। इंटेरोगेटिव में do does का प्रयोग होता है जो सब्जेक्ट से पहले आता है, केवल वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। नेगेटिव में do does के साथ हम नोट लगाते हैं और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। इसके यूजेज में परमानेंट एक्शन के लिए, रूटीन एक्शंस के लिए और यूनिवर्सल, जनरल ट्रूथ, इन सब के साथ भी हम सिंपल present tense का ही प्रयोग करते हैं। और यदि आपके सेंटेंस में usually, generally, regularly, often, daily, everyday जैसे वर्ड हो तब भी हम सिंपल present tense का ही यूज़ करते हैं।